नश्कार मैं हूँ आपके साथ जोती सांगवानूर आप देख रहे हैं खबरें अभी तक देश के एक बड़े हिस्से में बिजेपी सरकार में हैं और जो बड़ा दावाख है बिजेपी की और से वो ये है कि प्रस्टा चार पर बिजेपी का जीरो टॉलरेंस है लेकिन एक बार फिर से इनेलो सांसदुशन चोटाला की और से बिजेपी सरकार पर आडूप लगाए गए हैं खोटाला की जाने के आरूप लगाए गए हैं और बड़ा खुलासा किया गया है हिसार से इनैलो की सांसत दुशन चुटाला ने हर्याना की स्वास्ते विभाग की और से इस खोटाले को अंजाम दिये जाने की बात कही है साथ आपको ये भी बता दियें कि स्वास्ते विभाग हर्याना की कैबिनेट मंतरी अनिलविच के अंतरगताता है वो इसको संभालते हैं और अपने बयानों के लिए वो जाने भी जाते हैं कई बार खुद को हर्याना की राजनीती का गबर वो कह चुके हैं और अब इनैलों की नशाने पर हर्याना की गबर आ गए हैं अनिल्विच के स्वास्थ विभाग में RTI की और से करोडों के घुटाले का खुलासा किया गया है दुशन ते कहा कि एक RTI में खुलासा हुआ कि मनोहर सरकार ने स्वास्थ विभाग के साथ मिलकर 300 करोड के घुटाले को अंजाम दिया है अगर इसके गहनता से जांच की जाए साथी दुशन ते कहा कि सरकार नी जीन, रोहतक, हिसार, फतेहबाद और रिवारी में करीब 100 करोड से जादा का खुटाला की आख है जो कि साब ने आ चुका है साथी दुशन चुटाला ने कहा कि प्रेगनेंसी जाच किट की खरीद में भी धांगली की गई साथी ने कहा कि प्रेगनेंसी जाच किट की अगर बात कर ले जाए तो सरकारी मूले 2 रुपए 87 पैसे है लेकिन सरकार ने इसे 26 रुपए में खरीदा है जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा आंतर है मेरा यह अनुमान है जो डाटा हमारे पास है अलग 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 डिस्टिक्स का यह सवा सो क्रोड से उपर का मामला है जिसके अंदर पूरे तथ्य हमारे पास अभी पांच जिलों के है मगर मेरा यह अनुमान है अगर 22 जिलों का प्रॉपर ऑडिट करवाया जाए तो यह पूरा मामला कम से कम 300 करोड से उपर का है हमारी यही मांग है कि मुख्यमंत्री तुरंद प्रभाव से पिछले चार वर्षों की हल्थ डिपार्टमेंट के सभी पर्चेजिस की ऑडिट करवाएं और साथ की साथ जो तथे मैंने आज आपके सामने रखे हैं इन तथ्चेओं के अगर मुख्यमंत्री चाहते हैं तो मैं कॉप्य उनको दूँगा इसकी सीविया जांच कराएं और मुख्यमंत्री इसकी सीविया जांच नहीं कराते तो मैं खुद स्वम CBI डारेक्टर अलोक वर्मा जी से समय लेकर यही मांग करूँगा कि इस पूरे मामले की वो जांच करें हिसार के अंदर एक कंपनी है जी के उसके जो प्रोप्राइटर है आज वो तिहार जेल के अंदर देश दुरो के मामले में जो की नकली सिक्के बनाने की आरोप में आज वो बंद है उनकी कंपनी से सोनलाल कंसल जी के बेटे कनिश्क ने निरंतर गौर्मेंट के अलग-अलग जिलों में वर्क ओर्डर लिए और उनको माल सप्लाई करने का काम किया इसी परकार जीन्द के अंदर जो गौर्मेंट टेंडर द्वारा प्रेगनेंसी स्ट्रिप्स की कोटेशन दो रुपे नब्बे पैसे की थी ओवर दे पीरियड उनी प्रेगनेंसी स्ट्रिप्स को टेंडर प्रक्रिया को फॉलो करने की वजाए अलग-अलग पतालों में 28 रुपे तक पर्चेश किया गया है इस सरकार ने तो ये भी कहा कि हमने लोगों को मुफ्त दवाईयां दी मराज एक चीज़ साबित होगी कि केवल मात्तर जूट बोलकर लोगों को बेकाने का कामी सरकार कर देए ये तो खुल के खा रहे हैं खुलासा किया जाए और CBI जांच की मांग की जाए तो हर्याना की तीनो पार्टियां क्या कहती है क्योंकि आरूपों को भी जानेंगे कि आरूप क्या है ये जानने की कोशिश करेंगे रवेंद्र ढूल है हमारे साथ इनलो प्रवक्ता संजय शर्मा बीजेपी का पक्ष रखेंगे और साथ ही रंजिता मेहता भी हमारे साथ फोन लाइन पर हैं कॉंग्रिस प्रवक्ता है संजय शर्मा जी ये बताइए जिस तरहां की बातें आप लोग करते हैं कि फ्रस्टा चार पर जीरो टॉलरेंस है इनलो अगर आरूप लगाती है आर्टियाई के खुलासे के हवाले से आरूप लगाए जाते हैं तो सरकार का पक्ष क्या है देखे जो पी ये क्या मामला है आर्टियाई से क्या निकला देख उसका पूरा मुझे जानकारी नहीं है लेकिन जहां तक बात है सरकार की जीरो प्रप्रेंस की अप्रचार के प्रती रुख की तो वो जैसा पहले था वैसा अब है जिस तरह की बात अभी दुस्यानत चुटाड़ा जी अपनी बाइट के अंदर कह रहे थे कि ऐसे हॉस्पिटल्स के अंदर प्रिगनेंसी केट्स करी दी गई है तो सरकार इसका तुरंत संग्यान लेगी और अगर इस तरह से तैय रेट से या तैय मानकों से ज्यादा किसी ने क्योंकि यह जो प्रचेज है वो लोकल लेवल पर की गई है इस तरह की एक मुस्त प्रचेज नहीं की गई है तो लोकल जो अधिकार सीमोज को होते हैं उनको जो प्रचेज करने का अधिकार होता है उस आधार पर उनना कोटेशन देकर के लेकर के और इस तरह के प्रचेज की है इसकी तुरंत जांच करवाएंगे और इसकी अंदर जो कि सरकार को इसकी कोई जान करें नहीं सबसे पहले मैं यह बता दू कि सरकारी जो टेंडर की प्रिकरिया है वो टेंडर की प्रिकरिया के अनुसार जो है टेंडर के रेट जो है सरकार के द्वारा सप्लाई इनको पहली बातों नीचे डिस्टिक लेवल पे किये गए थे और यह है मामला अलग अलग district में और दूसरी चीज़ ये है कि जब जब दुशन जी ने जब कावार्शे का या तोर टाष के टे जुइस जिश्च्ट से पूर्व कॉर्व रजिस्टर में मारट दू जाला अठाता टारा में लगाए गए早 कॉंसिल फॉर फार्मेसी के हरियाना के उनके बेटे के खाते में इस फेक फर्म से पैसा ट्रांसवर हो रहा है तो इसलिए यह मामला क्रिपया करके संजे शर्माजी सपष्ट कर ले कि यह मामला लोकल डिश्टिक लेवल कर नहीं है क्योंकि अलग अलग जिने से जो पैसा जा रहा है वो कंसल साब के बेटे के खाते में जा रहा है और वो कंसल साब जिने इनोंने जो है चेर्मन लगाया कॉंसिल फॉर फार्मेसी का हरियाना के अंदर दूसरी चीज जो सबसे महत्रपून चीज है वो यह है कि आपको इस बात का इपर पता होगा कि यहांबर जो है जा रहा है वो कॉंसिल फॉर चेर्मन के वो रहा है वो कॉंसिल फॉर चेर्मन के वह रहा है फॉर फॉर फार्मेसी के चेर्मन के बेटे के खाते में कैसे माल लिया जाए कि सिर्फ अधिकारी सनलिप्ट होंगे अगर इस तरहां का घुटाला हुआ है जो कि आर्टी आई कहती है जो कि इनलों के आरूप भी है क्या किसी को लाभ पहुँचाए जाने की कोशिशी नहीं सब्सक्राइब करेंगे अच्छाए शुचाए तरह जाम फोराद के बाद कि आर्टी आरूप शही निए व्हाी फ्रम को ऊष्टी नहीं के और जिखना मदान मुदा répondre तो इनका ये कहना कि ये डिष्टिक लेवल पर काम कर रहे हैं तो ये इससे बड़ा जुट्राने वाला कोई कारे नहीं होगा, निच्ची तरूप से उस शगून ट्रेडिंग कंपनी के पीछे कोई नो कोई देखती है, और महतरपून चीज है कि जो शगून ट्रेडिंग कंपनी जो अलग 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 अधिकारी इस पे आख मूंद करके बैठे हुए है, अलग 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 अधिकारी और सरकार को कुछ भी नहीं पता, इससे बड़ा जूट कोई भी नहीं होगा, चले जवाब लेंगे उससे पहले ये जानने कि कांग्रेस कहां खड़ी है, इस पूरे म कांग्रेस का क्या पक्ष है, इन आरूपों को लेकर? जान्च करवाएंगे, आप कैसे कहेंगे इस मामले में कि सरकार की किसी तरह की भागीदारी नहीं है, या किसी को लाब पहुंचाए जाने की कोशिशें नहीं की गई है, जो कि रविन धुल साब की और से पूरी बात बताई गई उस पर? जिसका लोए स्रेक होता है, उस अधार पर और टेंडर की रेट पर नहीं दिये गए, बहुत चारे ऐसे भी मामले जिन में टेंडर ही नहीं दिये गए हैं, ड्रग लाइसेंस नहीं है, वहां से खरीद की जा रखी है, फिर इस पर क्या कहेंगी विज़पे? इस बारे में मुझे पूरी जानकारी नहीं है कि ये कोंट की RTI इनों ने दे कि सुआथी, लेकिन मुझे जो जानकारी ये परके उसके आधार पर ये है कि एक निश्पित राशी तक की खरीदने की पावर, वो CMOs पो होती है, डिस्ट्री लेबर पर CMOs, वहां की जरूरत क हिसाफ से जो essential medicines हैं, वो खरीज सकते हैं, तो ये जो RTI के तहर जानकारी ने लो को किसी करिकरतन है या दुश्यांते जिने जिसने भी मान ली है, उस आधार पर जो रिपोर्ट आई है, अगर वो उस लेबल की है, तो उसमें आप कैसे कहोगी तो उस्चास तर पर इसमें धा जोप लगाती है, फिर कैसे मान लिया जाए कि राजदितिक लाव पहुचाए जाने की कोशिशें नखी है, इस बात का जवाब दे दीजे, हमें इसी बात का जवाब दे रहो किसमें कोई सवास्या मंतरी का कहीं रोल ली है, इसके अंदर, मैं कह रहा हूं कि एक अधिकारी, इसी मो लेबल का जिकारी, इस बात के लिए सक्षन है, कि वो जिलास्या सर पर एक लेवल तक की मेडिसन स्ख्री सकता है, इस बात कि रहा हूं कि अगर इस तरह की धानदली पाई जाती है, इस तरह की कोई बात पाई जाती है, उसे प्रण्त हम जान कराएंगे, आदिये के स्देश्रां करें जाती होगे, इस तरह की बात पाई जाती है, इस तरह की बात कैसे नृच्टन स्वी घात है स्वास्ते मंत्री से सवाल कैसी नारत थीह ईघात है, खी लुटना की जाता है। कि जाए रविंदर धुल साब जब तीन साल तक इसे तरहों से खरीद चलती रहती है सरकार कहे देजाब करें इसको एक बात देखिए कॉंसिल फॉर फार्मेसी का जो पद है चेर्मन का वो राजनेतिक पद है और तीन साल के लिए राजनेतिक न्युक्ति है बारतिय जनता पार्टी के कारे करता है चेर्मन साब और उनकी न्युक्ति मार्च 2018 में राजनेतिक न्युक्ति है उससे पहले हुआ पांच महीने रजिश्ट्रार रहे है और उससे पहले हुआ वहाँ पर हिसार सिविल हास्पिटल के अंदर तीन दो साल तक तोर की पर भी रहे है तो ये कहना कि कॉंसिल पोर्टेर होने जो फार्मेसी है उसके चेर्मन जो कि खुने तोर पर अपने आपको खटर साब के और अनिल वीचे के नजदी की बताते है वो इसके अंदर जहर राजनेतिक पर अगर उसमें भारतिय जन्ता पार्टी के कारेकरता के दौरा हेल्ड किया गया राजनेतिक पद अगर उसमें भारतिय जन्ता पार्टी अपने आपको कह रही है कि हमें इसकी जानकारी नहीं है तो ये अपने आप में जूत है दुसरी किजना आपको बता दू एक और मैतकूंची जो तुशन जी ने बताई थी जो कि भारतिय जनता पार्टी ने ही इनु आपको बताई किया कि यह जानकारी इनको नहीं दी जा सकी यह अपने आप में बहुत परी बात हो जाती है कि यह जानकारी सप्लाई किया वह भी केवल पांच इजड़ो कि वह अधूरी है यदि मैं रेवाडी रेवाडी की भी जानकारी मैं आपको बतादू यदि वह भी पूरी आजए वह भी क्री सो करोड के अंदर जाएगी इतना बड़ा घोटाला है वह अभी भी हमें जानकारी नहीं दी जा रही है जिए जब आरटि आई से ऐसा कुछ भी वह अपणी नहीं है कि आरटि आई से जानकारी ना मिले कोड के जरीए जानकारी मिलती है उसके बाद भी पूरी जानकारी अभी नहीं मिली पांच जीलों में 100 करोड से ज़्यादा का गोटाला ये निकल कर साब ने आया है तो अपने आप में बड़ा गोटाला हो सकता है रन्जीता जे नहीं यही बात करें जो थी यह गोटाला अभी तो सिर्फ पांच जीलों की जो इन्फरमेशन है उसके वहापे है अगर 22 के 22 जीलों की इन्फरमेशन आती है आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तर के उपर इस परड़ेश में गोटाला किया जा रहा है जहां पर प्रेगनेंसी जो बताया गया है कि 2 रुपे 90 पैसे की जो मुल्टी है सरकारी रेट पे उसको 28 रुपे में खरीदा जा रहा है कितने गुणा करेंगे आप आप मल्टी प्लिक्षिकेशन करके देख लिए तो गुणा प्रॉफिट जो है यह पहले से ही वो उसको महगा पस्येस कर रहे है तो यह पैसा इंकी जेबो में सरकारी जो लोग लगे होunt उनकी जेबो में नहीं जा रहा है मज़या पढ़ा है इस वारे में पुछ भी कहना ठीक नहीं है अभी इसके बारे में के रहिमें नहीं है उसरकारी सफताव propor केacas कंई करए यह आ असे reinvent को एक आदल का लगे यह कोरी ने का मतंड़िश क्लिश्बाक ब्रष्बेश लागे ।ो य किने लो कहते हैं सीबी आई जांच करवाईए मंगलवार तक का आप लोगों को वक्त दिया गया है क्या सीबी आई जांच करवाएगी सरकार इस मामले की मैं ये कह रहा हूँ कि सीबी आई जांच की जूरुत पड़ेगी तो वह भी करवाएंगे लेकिन किसी को भी प्रदेश के पैसे के साथ दुरूप योग करना प्रदेश के जो लोगों की गारी कमाई से आया हुआ पैसा है उसको कोई ही अपनी जेम में डालने का दर्प्यास क लघ अब सक्वाएं. कार वह भी कि नहीं समझती उसके बाद एक्शन लिए जाने में कहना कि अभी जल्दबाजी होगी इस पर बात करना क्या दिखाता नहीं की कम घंभीरता हैं सरकार की कि सरकार के जो मंत्री होते हैं, वो कोई हर चीज की प्रकेशी आडिट नहीं करवाते हैं, अगर इस तरह कोई मामला सामने आता है, तो जिस्वी अधिकारी में, जिस्वी करमचारी में, अगर क्यों यह अनिमितता की है, उस अनिमितता की हम जार्च कराएंगे, और जो भी उसमे अनिल्विस सहाब को अपने पत्से अस्तीफा देना चाहिए तेमरे तेलियर के बाद, इस तना बड़ा तेलियर है, एक ही कंपनी जो है, एक ही परड़क को अलग लग जिलों में, अलग लग रेटों में परचेजर कर रही है, इससे बड़ा खुटाला क्या होगा, कि एक ही जो ही कष़िए, एक ही पड़क और अलग लग लग रेट और इक इंटरसिंग बात बूताना चाहूंगी, जो तीजी, आप इस देखिए, कि जो वर्क ओर्डर बन रहे हैं, सब जिग़ा के उपर, एक ही हन्राइटिंख पर रहे है, एक ही हन्राइटिंग एंडर एंसान की वो एक ही इंसान सब ज़गा पर इन्वाल्व है तो कहीं ना कहीं आज अनिल वीजी की आँख के निती इतना बड़ा घुटाला हो रहा है यह सरयाम जो है भाजपा सरकार जो है लोगों की आखों में धूल जोंकरिये कैग ने इंक पर उंगले उठा दिये हैं हर जिगा पर इ में कके लिए इनिवाहां की पॉघ। जो को मुख्यामंत्री ना उचस्ति आतिकारी इस मारे में कॉई कोई चाहिं चीकलर मायलों डि मतरिय कि कोई भी मंत्री आराद्वितिक इसमें शामिल नहीं होगा दोल साब एक मिन पहले कर रहे थे कि कदियती कोई मंत्री नहीं तो आम उस्टों पर भी एक्षन नेंगे अभी इन्होंने कर दिया कोई मंत्री समय आप अनि ये श्रम कर लीजिए विना जांच से पहले गरंटी कैसे लिजा सकती है फिर क्या काम है CBI का विजिलाइस का भी श्रम करेंगे असल बनाटी कैसे ले सकते हैं को घुडाला करेगा तू भी आków कुडाला किया जाएगा क्या देखिए जयोती इस वास का विश्वास होता है ना कि हम उनके साथ काम करते हैं वो हमरे वरिष्ट निता है हम जानते हैं ना कि उनका क्या वेभार है उनका क्या काम है हम जानते हैं ना वो अपने लेवल पर सलिप्स नहीं हो सकते सब्सक्राइब अगर जरूरत पड़ती है तो स्वामले की करवाई जाएगी जो कि आप लोगों की मांग भी है कि मेरा नहीं है सब्सक्राइब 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 कि बिना जांच की पहले ही सटिकेट देते हैं कि मारे मंस्री के ऐसा नहीं कर सकते हैं यह वला दुबाग ऐसा नहीं कर सकता आप उसकी जांच तो करवाएगे और इस पक्स जांच तभी होगी अगर आप वह सिटिंग हाई कोर्ट की किसी जस्ट से करवाएंगे या फिर आप C पक्स यह कहता है कि बड़ा घुटा लाख है मंत्री जी इस्तिफा देदें CBI जांच करवाए जाए हालांकि हर्याना बीजेपी के प्रवक्टा संजे शर्माजी गैरंटी लेते नजर आए कि वो गैरंटी लेते हैं कि हर्याना सरकार का कोई भी मंत्री या कोई भी विधाय इस मामले में सनलिफ्त हो ही नखी सकता लेकिन मामले में देखने वाली बात ये होगी की पांच जीलों की आर्टी आई अभी साबने आई है बाकी जीलों के अगर आर्टी आई से जानकारी मिलती है तो कितना बड़ा यांकडा पहुँच सकता है जो करीब 100 करोड से उपर अ यासा नास्कार